शरूप नगर में आखिर किसकी संदर्चण में फलपूल रहा है रुक्के का काला कारोबार युवाव को नसे का आदी बनाने का कारोबार आखिर कौन दे रहा है इनको सरण सुरूप नगर्थाना या डिसीपी या कानपूर कमिशनर साहब क्यों नहीं करते ऐसे हुक के बारो पर कारवाही नमस्ता मैं हुटी के सिंग और आप देख रहे हैं अखाण हिंदनियों बात देश की बात देश सिद्की युवाओं उन नसे की गर्थ में ढके रहा तलीसियर हाउस धुक कावार देश में धूमरपान पर्थ सारजनिक प्रतिबंद के बात से बोटलो रेश्टोरेंट समेथ अन्य सारजनिक इस्तलो पर अलग से स्मोकिंग जोन बनाने का नियम था पर कानपूर में धालीसियर हाउस रेश्टोरेंट इस नियम की आड़ में भुक का बार चला रहा है महीने का चड़ावा चड़ता है समंदित ठाने और चोकियों पर जिसके बाद हुपका संचालकों को नहीं रहता किसी कारवाही का खौफ और खाकी के आड़ में यहीरत छक्चंद रुपियों के लालच में युवाओं के भविस्त के साथ समझोता कर बन जाते हैं भच्चा पिछले एको साथ में सहर में बड़ी संख्या में हुपकाबार संचालित होने लगे हैं सूत्र बताते हैं कि दालीसियर हाउस में धढले से चलाया जा रहा है हुपकाबार नवालिक युवाप यूजियों को नसे का लटी बनाये जाने का काम हो रहा है दलीशियर हाउस में हुकबार में प्लेवर्ड हुक के कियार में तमाखू और अन नसीले पधार्थ मिला कर पिलाया जा रहा है इससे यूआज लड़के लड़किया नसे की लड़के स्थिकार हो रहे है छेतरी ये पुलिस से सेटिंग और प्रसासन की अन्रेखी से ये गंदा धंदा तेजी से पलपूल रहा है पहले भी दलीशियर हाउ यानी दलीशियर हुक काबार में हो चुकी है चापेवाई फिर भी चल रहा धडलले से हुक काबार सोसल मीडिया में वाइरल हो रहे एक वीडियो को सच माने तो सुरूपनगर छेतर में बने तलीशियर हाउस रेश्टोरेंट में युवाव को अवैद रूप से भुक्के का सेवन कराया जा रहा है इस्थानी नागरिकों का आरोप है कि कुछ सफेद पोसों के सनरचन में एक इस्थानी दबंग द्वारा इस हुककाबार का संचालन किया जा रहा है या होने वाली आराजक्ता का विरोज करने पर दबंग और उसके गुर्गे गाली गलोश करते हैं और धंकाते हैं कानपुर में कमिशनेट परनाली लाभू होने के बाद कानपुर वाफियों को कुछ राहत नजर आई की लेकिन कमिशनेट लग जाने के बाद भी हालाज जसके तफ़ पने हुए हैं इन हुकका संचालक को नहीं हैं कोई फीडर बीचे दिनों खाद तुर अच्छा एवशनी प्रसाशन जुभागी टीम ने सप्टी वर्ती पर इसके बाद भी कानपुर गिले में हुकका बार धड़लने से संचालित हो रहे हैं यहां कानून का खुलाव लंधन करते हुए नावाली की उवाओं को नसे का समान मोहिया कराया जा रहा है पर किसी जिम्मेदार को यहां कोई कभी नजर नहीं आ रही आखिर कब होगी इस दालीटियर हाउस उपके बार पर कारवाही या पहली की तरह इस पार भी जू नहीं नहीं देंगेगी क्रसासन के कानों में यह चंद रूपियों के लालत से यूहीं होता रहेगा यूवाओं के भविश्च का चौत अब देखना यह कि कांसर की कमिशनेर्ट पुलीशिया सुरूप नगरभाना इस पर कारवाही करता भी है यह फिर से चलेगा सेटिंग केटि और अन्हेंगेजू कुंद देखनों मु कुंद दो तो 계속ेखने से विर से अृब है टूक गयूप है लोग saatई का ऱूवादो कांसरे चाहीं